हेलो नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को और बेहतर बना रहे होंगे। दोस्तों आपको पता है कि मैंने जो अर्थमेटिक के महत्वपूर्ण टॉपिक जो थे, जैसे आपका परसेंटेज का टॉपिक हो गया और फिर अनुपात और समानुपात का जो टॉपिक हो गया, फिर आपका हमने कवर किया है अभी कार्य और समय, Time and wark का टॉपिक, और फिर हमने ख़त्म किया दोस्तों नल और टंकी। तो ये महत्वपूर्ण चैप्टर थे दोस्तों, जो आप अगर कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो अगर कंपटीशन एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं तो इनसे क्वेश्चन जरूर देखने को मिलते हैं। और इनसे जो मैक्सिमम क्वेश्चन दोस्तों, अगर इन चारों टॉपिक की मिलाकर आप बात करें तो कम से कम पाँच छः सात क्वेश्चन इन टॉपिक से आ जाते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये सारे टॉपिक अगर आप देखें तो आपको समझ में आया होगा, अगर नहीं देखे हैं दोस्तों तो आपको जाकर देखना चाहिए। और यहाँ से आपको कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि फिर से आपको फंसे, अगर आप पूरे टॉपिक को क्लियर कर लेते हैं तो आपको कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं मिलेगा जो आपसे ना हो पाए, समझ में आया। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये सारी चीज़ें अच्छे लग, जितने भी क्वेश्चन हमने कराए सब ठीक थे और ठीक लगे होंगे, आपको पसंद आया होगा दोस्तों। तो आज हम जो टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, आज नया टॉपिक है, ठीक है। तो आज जो टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों वो है लाभ और हानि का टॉपिक। लाभ और हानि से अब क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं दोस्तों, और उम्मीद करता हूँ दोस्तों इससे मैंने जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इससे आपको बाहर ये भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे। वैसे दोस्तों मैं बता दूं कि जो मैंने क्वेश्चन लिए हैं यह एसएससी, जो एसएससी का बुक है दोस्तों, इसमें संतानवे सौ प्लस क्वेश्चन है जो राकेश यादव सर का बुक है, इससे हमने लिए हैं ये सारे क्वेश्चन, और कुछ क्वेश्चन अपने पास से लिए हैं दोस्तों। तो इसमें हर चीज़ हम लेकर चल रहे हैं दोस्तों, आपसे यहाँ से कोई भी क्वेश्चन देख मतलब ऐसा ना हो कि आपसे जो ना बन पाए, ठीक है। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। टॉपिक क्या है इसको समझते हैं, और टॉपिक है लाभ और हानि, ठीक है दोस्तों। अब लाभ और हानि से समझिए बात को क्या होती है। देखिए लाभ का मतलब होता है फ़ायदा, क्या होता है लाभ का मतलब, सिंपल सा मतलब है दोस्तों फ़ायदा, और हानि का सिंपल सा मतलब है दोस्तों घाटा। हानि को बट्टा भी कहा जाता है, है ना, हानि को बट्टा भी कहते हैं। तो फ़ायदा और घाटा, अगर लाभ हो रहा है तो उसको हम फ़ायदा बोलेंगे और हानि हो रहा है तो घाटा। अब समझिए हमेशा लाभ और हानि की बात हम किस में करते हैं, तो जब किसी वस्तु को आप खरीदते हैं या बेचते हैं तो उस समय जो घाटा या फ़ायदा होती है हम इसकी बात कर रहे हैं। जैसे अगर कोई चीज़ आप खरीद रहे हैं और फिर उसको दोबारा बेच भी दे रहे हैं तो उस समय आपको कितना फ़ायदा हुआ, कितना घाटा। सपोज करिए कि हम एक काम करते हैं, किसी वस्तु को सौ रुपये में खरीद लेते हैं, सौ रुपये में खरीदते हैं, फिर वस्तु आपको पसंद नहीं आया, फिर उस वस्तु को अगले किसी और व्यक्ति को जो उसको पसंद कर रहा है 120 में बेच दे रहे हैं, यानी आपने 100 में खरीदा और 120 में खरीदा, तो कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा हो गया। तो फ़ायदा कितने का हुआ, तो बीस रुपये का फ़ायदा हुआ। तो ये बीस रुपये जो हमारा कहलाता है वो लाभ कहलाता है। समझ में आ गया। सपोज करिए कि अगर आपने क्या किया, कोई वस्तु सौ में खरीदा है और सौ में खरीदने के बाद आपको वस्तु पसंद नहीं आता है, वह वस्तु किसी और को बेचना चाहते हैं, जो अगला व्यक्ति है उस वस्तु को मात्र अस्सी रुपये में देकर खरीद रहा है, तो इसका अर्थ है वह कहीं ना कहीं आपको कुछ नुकसान हुआ है, अपने जेब से देना पड़ा है, और वो कितना देना पड़ा है, मतलब आप सौ में खरीदे हैं और सिर्फ अस्सी में बेच दे रहे हैं, तो यहाँ पर अभी आप देखें तो क्या हो रहा है, आपको हानि हो रहा है, यानी आप में आपको नुकसान हो रहा है, यानी कितने का हानि हो रहा है, बीस रुपये का हानि हो रहा है। तो जब किसी आ, मतलब अगर कर खरीदने और बेचने में आपको क्या होता है, घाटा या फायदा होता है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, लाभ या हानि कह देते हैं। ठीक है, अब कुछ बेसिक फार्मूले हैं जो आपको याद होने चाहिए। और आपको देखिए सिंपल सी बात है, फार्मूले क्या है, टोटल सिंपल सी बात यही है कि जो आपका विक्रय मूल्य होता है, विक्रय मूल्य को हम लिखेंगे एसपी से, यानी सेलिंग प्राइस। ठीक है, विक्रय मूल्य क्या होता है, देखिए एक होता है सेलिंग प्राइस, एक होता है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य को लिखते हैं कॉस्ट प्राइस। ठीक है, क्रय मूल्य को कॉस्ट प्राइस, और एक होता है मार्क प्राइस, ठीक है, यानी अंकित मूल्य। तो ये तीन तरह के प्राइस हैं जो आपको याद होने चाहिए। एसपी का मतलब सेलिंग प्राइस, यानी जिस मूल्य पे आप बेच रहे हैं। सीपी का मतलब कॉस्ट प्राइस, मतलब जिस मूल्य पे आप खरीद रहे हैं। एमपी का मतलब, देखिए कभी-कभी होता है क्या दोस्तों कि हम खरीद कुछ अन्य मूल्य पे रहते हैं और बेचते कुछ किस मतलब किसी अन्य मूल्य पे, और उस पर लिखा कोई और मूल्य होता है। सपोज करिए कि आपने पार्ले जी का बिस्किट खरीदा, ठीक है, पार्ले जी का बिस्किट पाँच रुपये में मिलता है, ठीक है, आमतौर पे आप जब उसको खरीदे गए तो आपको चार दशमलव, ठीक है, आपको कितना चार दशमलव पाँच या ऐसे कहें, इस पे तो फिक्स रेट होता है। देखिए दोस्तों, आप किसी वस्तु को खरीद रहे हैं, ठीक है, जब आप किसी वस्तु को खरीद रहे हैं, जैसे वस्तु पे लिखा है एक सौ बीस रुपये, एक सौ बीस रुपये, देखिए एक सौ बीस पे वस्तु पे लिखा हुआ है, तो जो वस्तु पे लिखा मूल्य होता है उसको बोलते हैं मार्क प्राइस। क्या बोलते हैं, उसी को हम बोलेंगे मार्क प्राइस, ठीक है, वस्तु पे जो अंकित हुआ मूल्य है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों कि हम उस वस्तु को बेचेंगे। जब इस वस्तु को बेचेंगे तो मान लीजिए आप किसी वस्तु को, कोई आप दुकानदार हैं और आपके पास कोई कस्टमर आता है, किसी वस्तु का मूल्य एक सौ बीस रुपये है, ठीक है, मान लीजिए एक शर्ट है, उसका मूल्य कितना है, एक सौ बीस रुपये।
आपसे दुकानदार उस पर लिखा हुआ है एक सौ बीस रुपये, दुकानदार आपसे कहता है कि आप इसमें कुछ छूट दीजिए हमको, है ना, कुछ कम करिए, तो आप कम करके उसको एक सौ दस रुपये में दे दिए, ठीक है। तो इसका मतलब ये थोड़ी हुआ कि उस पर एक सौ बीस पे लिखा आपने एक सौ दस पे दिया, तो आप घाटा सहकर तो कभी देंगे नहीं, यानी आपको भी कुछ और फायदे हो गए होंगे तभी तो दिए होंगे, ठीक है। यानी इसका अर्थ ये हुआ कि आप जो खरीदे होंगे कहीं ना कहीं एक सौ बीस, एक सौ दस से कम में खरीदे होंगे। मान लीजिए हमने सौ रुपये में उसको वस्तु को खरीदा, तो जो हमने खरीदा जिस रुपये में उसको बोलते हैं सीपी यानी कॉस्ट प्राइस। तो कोई वस्तु अगर एक दुकानदार है किसी वस्तु को जिस मूल्य पे खरीदता है वह उसका सीपी कहलाता है, जो मूल्य उस पर लिखा होता है उसका एमपी कहलाता है, और जिस मूल्य पे वो बेच देता है उसका एसपी कहलाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होंगी, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं, फिर आगे कुछ समझते हैं चीज़ों को। अगले अगर हम अब देखें आगे तो एक फार्मूला आप याद रखिएगा, जो कुछ फार्मूले हैं जो बेसिक है जो आपको याद होने ही चाहिए। एस पी इक्वल टू क्या होता है दोस्तों, जब हानि की कंडीशन होती है या लाभ की कंडीशन होती है तो एस पी इक्वल टू क्या होता है, लाभ ये होता है सी पी और प्लस क्या profit, C P plus profit, ये क्या होता है एस पी होता है। देखिए सी पी प्लस प्रॉफिट मतलब आप समझिए कि अगर आपसे किसी वस्तु को सौ रुपये में खरीदे और उसको एक सौ बीस पे, बीस पे बेच दे रहे हैं, मतलब आपने कितने में बेचा है एक सौ बीस पे में, जो जितने में आप बेचा वह आपका क्या हो गया भाई, वह आपका हो गया क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य। अब विक्रय मूल्य किससे मिलकर बना हुआ है, आपने जितने में खरीदा और जितना ज़्यादा लेकर बेचे हैं तो उसे क्या कहते हैं, विक्रय मूल्य कहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ चीज़ आपको अच्छी तरह से समझ में आ रही होंगी। वैसे चीज़ें आपको बहुत ही पहले समझ आनी चाहिए थी, ठीक है, और उम्मीद करता हूँ आप समझ जाते मतलब आपको समझ में आता भी होगा। देखिए अब जब हानि की कंडीशन होगी तब उस कंडीशन में सीपी की, देखिए तो जब भी हानि की कंडीशन होगी उस कंडीशन में जो आपका एसपी होगा वो होगा CP minus loss, CP minus loss. अब ऐसा क्यों क्यों होगा, देखिए ध्यान से। सपोज करिए आपने किसी वस्तु को एक सौ बीस रुपये में खरीदा और आप उसको सौ रुपये में बेच, बेच दिए, तो ये जो सौ रुपया है आपने देखिए कितने का घाटा सह लिया, तो आपने जो लॉस सहा वो बीस का लॉस का सह दिया, और कितने में खरीदा था तो एक सौ बीस रुपये में। तो जब एक सौ बीस में से बीस घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, सौ आ जाएगा, और ये सौ जो है आपका क्या है भाई, सौ आपका है, सिंपल सी बात है कि सौ आपका एसपी हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। अब इसी को हम इधर उधर करके क्वेश्चन को और बड़ा मतलब बना देते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, समझिए बात को। ये आपका हो गया लॉस। अब देखिए क्या होता है कि अगर आपको, ठीक है, इसमें तीन चीज़ें हैं, अगर एसपी दिया है और प्रॉफिट दिया तो हम लोग सीपी निकाल सकते हैं, मतलब इसमें से कोई दो चीज़ दिया हो आप एक पता कर सकते हैं। उसके बाद अब इसको ध्यान से समझेंगे जो हमको समझना चाहिए। देखिए, कोई भी जब हम लॉस और जो प्रॉफिट और लॉस का गणना करते हैं दोस्तों, तो हम किस पे करते हैं? सीपी पे करते हैं। किस पे करते हैं? अंकित मूल्य पे ही करते हैं। तो कोई भी प्रॉफिट और लॉस की जो गणना है हम किस पे करते हैं? अंकित मूल्य पे करते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप इसको समझ पाएंगे। समझिए बात को। अब देखिए, दो चीज़ आपको याद रखना है। प्रॉफिट प्रतिशत, क्या प्रॉफिट प्रतिशत? देखिए प्रॉफिट प्रतिशत क्या होता है भाई? तो प्रॉफिट प्रतिशत क्या होता है? आपने जितने में खरीदा यानी आपका सीपी, और अगर प्रॉफिट है तो कितने का प्रॉफिट हुआ और इंटू क्या कर देंगे सौ, ये आपका निकल जाएगा प्रॉफिट प्रतिशत। ठीक है, अब आप बात करते हैं लॉस प्रतिशत की। तो जो लॉस प्रतिशत होगा क्या हो जाएगा? आपने कितने का लॉस सहा, मतलब कितने का हानि सहा, फिर आपने कितने में उसको खरीदा था और फिर कितना हो गया भाई, कित इंटू क्या जाएगा सौ, ये हो गया लॉस प्रतिशत। यानी ये आपका प्रॉफिट प्रतिशत तो हो गया और ये मतलब लॉस प्रतिशत। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ रही होंगी। ठीक है, अच्छा यहाँ से एक चीज़ आपको समझना चाहिए दोस्तों, यही हम समझा देते ताकि आपको लास्ट में दिक्कत ना हो। अब देखिए दोस्तों, अगर हम एक काम कहें कि हमने कहा कि अगर 20 प्रतिशत आपको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, क्या हो रहा है, 20 प्रतिशत आपको क्या हो रहा है, इसको ध्यान से समझिएगा तभी समझ में आएगा। 20 प्रतिशत क्या हो रहा है भाई, प्रॉफिट हो रहा है। 20 प्रतिशत प्रॉफिट का मतलब ये हो गया 20 परसेंट। तो अगर हम आपसे पूछें कि 20 परसेंट का मतलब आप हमको बताइए, तो आप कहेंगे जो 20 परसेंट का मतलब होगा वो होगा एक बट्टे पाँच। अब ध्यान से समझिएगा, बहुत ही गौर से समझिएगा, एक बट्टे पाँच। अब यहाँ पर देखिए नीचे कौन होता है प्रॉफिट के केस में, नीचे कौन होता है सीपी होता है, और ऊपर कौन होता है प्रॉफिट होता है। अब इसका अर्थ ये होगा दोस्तों, इसका अर्थ ध्यान समझिएगा, नीचे क्या है पाँच है, तो सीपी कितने का हो गया पाँच का, प्रॉफिट कितने का हो गया एक का, तो एसपी क्या हो जाएगा, तो एसपी क्या होता है सीपी प्लस प्रॉफिट, यानी कॉस्ट प्राइस यानी और प्लस प्रॉफिट कितना हुआ, तो आपका सीपी कितना, मतलब जितने में आप खरीदे हैं, तो खरीदे कितने में पाँच में, फायदा आपका कितना हुआ एक रुपये का, यानी प्लस क्या हो जाएगा एक, यानी आपने उसको छः रुपये में क्या किया होगा बेचा होगा, ऐसा ही हुआ होगा, आपने उसको कितने बेचा होगा छः रुपये में बेच दिया होगा। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको अच्छी तरह से समझ में आए होंगे। इसी तरह लॉस के केस में देखिए, आपको देखिए जब लॉस का केस होगा उस कंडीशन में क्या होगा, सपोज करिए हम 25 परसेंट लॉस की बात कर रहे हैं, 25 प्रतिशत लॉस, इस केस में क्या होगा थोड़ा ध्यान से समझिएगा। लॉस के केस में 25 परसेंट का मतलब होता है एक बट्टे चार। अब देखिए लॉस के केस में देखिए, लॉस के केस में क्या है, अगर लॉस अगर प्रतिशत की आप बात करेंगे तो लॉस ऊपर क्या हो गया, लॉस बटे क्या होगा सीपी होगा। अब देखिए ध्यान से यहाँ पर सीपी कितने हैं भाई, यहाँ पर देखिए तो नीचे कौन है, नीचे चार है, तो मतलब सीपी जो हो गया दोस्त वो कितना हो गया, सीपी हो गया चार। अच्छा लॉस कितने का है, तो लॉस कितने का है, लॉस है एक का। अब हम आपसे पूछ रहे हैं एसपी कितना होगा भाई, तो आपको कहना चाहिए भाई आपने चार में खरीदा एक का नुकसान का सहा और आपने तीन में इसको बेच दिया, मतलब सीपी हो गया चार, लॉस हो गया एक और एसपी कितना हो गया तीन हो गया। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझ चाहिए और धीरे धीरे जैसे जैसे हम सवाल लगाएंगे अन्य चीज़ों पर डिस्कस करते जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है और इसमें आपको समझने में भी कोई दिक्कत नहीं है। अब कुछ सिंपल से सवाल देखेंगे दोस्तों जो आपको आने चाहिए, अगर नहीं आता तो आपको कम से कम तो दोस्तों इस तरह के सवाल आने चाहिए। देखिए अब इसका मतलब समझिए, एक चीज़ और आपको समझाते हैं। जैसे हमने कहा कोई वस्तु है, कोई वस्तु है, उसको 20, इसको ध्यान से समझिएगा, उसको 20% क्या करना है, लाभ पर बेच रहे हैं, 20% लाभ लेकर बेच रहे हैं। मतलब समझिएगा कि 20% लाभ लेकर बेच रहे हैं, मतलब 20% का मतलब क्या है, एक बट्टे पाँच है, मतलब पाँच का वस्तु है और एक रुपया अधिक लेकर बेच रहे हैं, यानी सीपी कितने का हो जाएगा। देखिए यहाँ पर अगर देखें तो जो एसपी और सीपी का रेशियो निकल जाएगा। एसपी कितने का है पाँच, और आप सॉरी सीपी कितने हैं पाँच, आप एक अधिक लेकर बेच रहे हैं। अब एक अधिक लेकर बेच रहे हैं दोस्त, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने कितने में बेचा है भाई, आपने में बेचा है पाँच एक छः में, यानी छः रुपये बेच दिया, यानी सीपी कितना होगा छः और एस सॉरी एसपी कितने होगा छः और सीपी कितने होगा पाँच। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होंगी। अब इस पर जुड़े एक छोटा सा सवाल हल करते हैं, फिर आपको आगे समझाते हैं। सवाल कैसे हल करेंगे। देखिए अगर हम कह रहे हैं कि एक क्वेश्चन हम लेते हैं अभी कि हम ये कह रहे हैं कि कोई वस्तु है, ठीक है, जिसका जो क्रय मूल्य है, ठीक है, अंकित मूल्य की बात नहीं कर रहे, देखिए अंतर है दोनों में, सब में अंतर है, ठीक है। तो जिसका जो क्रय मूल्य है यानी ऐसे कहे सीपी, यानी क्रय मूल्य कितना है भाई, किसी वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो है बारह सौ, कितना है बारह सौ। और आपसे कहा जा रहा है दोस्तों कि आप इसको कितने में बेचिए, आप इसको बेचना है आपको, एक सेकेंड दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ देखिए आपको सीपी कितना दे दिया है, बारह सौ रुपये, और कहेगा प्रॉफिट प्रतिशत कितना भाई, प्रॉफिट प्रतिशत पूछेगा, कहेगा कि प्रॉफिट परसेंट दिया है बीस परसेंट, या इसको कुछ और मान लेते हैं, चलिए इसको हम पच्चीस परसेंट मान लेते हैं। जो प्रॉफिट परसेंट कितना है भाई, पच्चीस परसेंट है। तो आपसे पूछेगा दोस्तों कि बताइए कि उसका सीपी कितना है, है ना, क्या पूछेगा, सीपी कितना है। तो देखिए सीपी हम निकाल सकते हैं आराम से। अब देखिए पच्चीस परसेंट का मतलब क्या है दोस्तों, देखिए पच्चीस परसेंट का जो मतलब होता है, आप कहेंगे एक बट्टे चार, कितना होता है एक बट्टे चार। इसका अर्थ ये हो गया दोस्तों कि अगर अगर सीपी इसका चार है तो एसपी कितने का हो जाएगा? पाँच का। सीपी चार तो एसपी कितना? पाँच है। अब क्वेश्चन में साफ साफ दिया है दोस्तों, सीपी कितना है? बारह सौ है, यानी चार किसके बराबर हो जाएगा? तो कहेंगे चार बराबर हो गया बारह सौ के। किसके बराबर? बारह सौ के। तो ये जब चार बारह सौ बराबर हो गया तो एक बात बताइए, ये एक किसके बराबर हो जाएगा? तो कहेंगे चार तीन बारह, यानी तीन सौ के। और अगर हम पूछें कि बताइए तब आपका पाँच किसके बराबर हो जाएगा? तो कहेंगे पाँच गुणे तीन सौ, यानी आपका हो गया पंद्रह सौ के। इसका अर्थ ये हुआ कि अगर कोई वस्तु बारह सौ का है और उसको बीस परसेंट लाभ पर आपको बेचना है तो इसका अर्थ है उसको आप बारह सौ में बेचेंगे। कितने बेचेंगे भाई? बारह सौ में उस वस्तु को आपको बेचना पड़ेगा। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, फिर आगे समझते हैं। और उम्मीद करता हूँ जो आपके जो भी चीज़ें हम समझा रहे हैं आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों। चलिए कुछ छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं। देखिए एक कहेगा, सिंपल सा क्वेश्चन लेते हैं, सीपी जो है, ठीक है दोस्तों, क्या कहेगा, सीपी जो है वो है तेरह सौ या तेरह सौ, चलिए तेरह सौ ले लेते हैं, चाहे थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा दोस्तों। सीपी को हम ले लेते हैं, मान लीजिए पंद्रह सौ, पंद्रह सौ। और अगर हम लिख लेते हैं दोस्तों, आ, आपका जो एसपी है, क्या भाई एसपी है, इसको हम कह देते हैं कि ए जो आपका है एसपी की अगर बात करें तो ये हम कह रहे हैं कि पंद्रह सौ पचहत्तर है। कितने हैं? पंद्रह सौ पचहत्तर। अब हम आपसे पूछेंगे बताइए प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा। तो प्रॉफिट परसेंट निकालने के लिए सबसे पहले आपको पता है प्रॉफिट कितना होगा। तो आप कहेंगे पंद्रह सौ में खरीदा है और पंद्रह सौ पचहत्तर में बेचा है, मतलब हमको पचहत्तर रुपये का क्या हो गया प्रॉफिट। प्रॉफिट कितने का हो गया दोस्तों? प्रॉफिट हो गया पचहत्तर रुपये का। ठीक है, तो यहाँ पर अगर देखें तो प्रॉफिट आपका निकल गया पचहत्तर, प्रॉफिट पचहत्तर रुपये। अब आपको निकालना है प्रॉफिट प्रतिशत। तो हमने क्या बताया दोस्तों, जो प्रॉफिट प्रतिशत होता है, प्रॉफिट प्रतिशत वो क्या होता है, जितना आपने प्रॉफिट लिया और जितने पे लिया, यानी कितने पे लिया तो पंद्रह सौ पे लिया, यानी पंद्रह सौ में आप वस्तु खरीदे थे उसमें पचहत्तर रुपये आपने प्रॉफिट पा लिया और गुणे क्या कर दिए सौ। अब दो जीरो से दो जीरो का हो गया खत्म। अब पंद्रह पचे पचहत्तर, यानी प्रॉफिट जो परसेंट है वो कितना हो जाएगा पचहत्तर हो जाएगा, यानी पाँच परसेंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा पाँच परसेंट। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इसको भी आप अच्छी तरह से समझ पाए होंगे। ठीक है, तो अगर आप प्रॉफिट परसेंट निकालना चाहते हैं तो भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, चलिए अब दोस्तों अगर लॉस परसेंट निकालना है तो भी निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम एक क्वेश्चन लेते हैं, जैसे किस छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, किसी वस्तु को आपने खरीदा, किसी वस्तु को आपने खरीदा बारह सौ बारह सौ रुपये में, ठीक है। और आपने दोस्तों उस वस्तु को बेच दिया ग्यारह सौ में, ग्यारह सौ में, यानी सी पी या सॉरी एस पी, यानी जितने बेचा उसको एस पी कहेंगे। तो उसको आपने बारह सौ में खरीदा और ग्यारह सौ में क्या कर दिया, बेच दिया। यानी आपको लॉस कितने का होगा दोस्तों, तो आप कहेंगे देखिए लॉस की अगर बात करें तो लॉस आपका निकल गया सौ रुपये, बारह सौ में खरीदा ग्यारह सौ में बेच दिया, मतलब सौ रुपये का आपने घाटा सहा, तो ये हो गया लॉस। अब हम लॉस प्रतिशत की अगर बात करेंगे दोस्तों तो जो लॉस होगा, लॉस कितना हो गया, सौ हो गया। और इसमें अगर देखें तो पहले जो कितना था सीपी कितना था तो बारह सौ, तो हो गया बारह सौ, और गुणे कितना हो गया सौ। अब देखिए दो जो दो ज़ीरो यहाँ खत्म हो गया, यानी कि हो गया दोस्तों सौ बट्टे बारह, यानी चार से काट लीजिए तो चार तीन बारह और ये पच्चीस चौका सौ, यानी ये आपका हो जाएगा पच्चीस बट्टे पच्चीस बट्टे तीन। और जब इसको आप हल करेंगे तो ये आपका हो जाएगा आठ सही आठ त्रिका चौबीस और एक बटे तीन, यानी इतना परसेंट जो दोस्तों क्या होगा आपका हानि होगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको अच्छी तरह से समझ में आ रही होंगी, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। तो ये सिंपल सा चीज़ था दोस्तों, आ, मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। जो भी छोटी चीज़ें होते हैं वो यकीनन बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि छोटे से ही बड़े बने होते हैं दोस्तों। तो जब आप छोटे को नहीं कर पाएंगे तो बड़े में थोड़ा सा समस्या हो जाता है दोस्तों, है ना। ऐसी बात नहीं कि नहीं आ पाएगा, लेकिन थोड़ा सा समस्या उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको अच्छी तरह से समझ में आ रही होंगी। तो बस आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर इसके अब कल हम कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन के साथ आएंगे दोस्तों, और वहाँ पर हमारा प्रैक्टिस भी होगा और फिर हम इस टाइप के सवाल भी देखते चलेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना रखते हैं, जल्द मिलेंगे दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।